नमस्कारम, सुस्वागतम, अभिनंदन। मैं हूं आचार्य Rohan rai chand, एक बार फिर आपका अपने इस Youtube Channel पे स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बहुत ठीक होंगे। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पे बात करने जा रहे हैं, जो है अलेक्जेंड्राइट जेमस्टोन के बारे में। एक एक्सपीरियंस, एक एक्सपीरियंस जो क्लाइंट का है इस जेमस्टोन को लेकर के, आज वो आपके साथ शेयर करेंगी और कैसे उनकी लाइफ में वो इतना बड़ा चेंज ला पाया। अलेक्जेंड्राइट जेमस्टोन जो कि कलर चेंजिंग जेमस्टोन है, जिसके ऊपर पहले मैंने वीडियोस बनाए हैं, आपको शो भी किया है वीडियोस में। आज आपको उसका एक्सपीरियंस बताने जा रहे हैं एक क्लाइंट के माध्यम से कि उनके साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा था। अलेक्जेंड्राइट सबसे महंगा जेमस्टोन है जो जल्दी इजीली मिलता ही नहीं है और बहुत ही पावरफुल होता है, जो दिन में अलग कलर का और रात में अलग कलर का हो जाता है। आपने लास्ट टाइम इस वीडियो में सुना होगा कि इसमें कहावत है कि दिन में पन्ना और रात में रूबी हो जाता है। मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, जिन्होंने नहीं देखा है वो जा करके पुराना वीडियो अलेक्जेंड्राइट के ऊपर देखें, उनको बहुत ज़्यादा कुछ नया सीखने को मिलेगा और फिर इस पॉडकास्ट को सुने तो उनको पता चलेगा। हमारे साथ आई हुई हैं बैंगलोर से हमारी क्लाइंट, इनका नाम है अदिति। आज ये अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। तो वेलकम अदिति जी, इस शो में आप आई हैं, आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करिए और बताइए कि कैसा एक्सपीरियंस आपको रहा है। अदिति जी चाहती हैं कि इनका जो वीडियो है वो, वो हम डिस्प्ले नहीं कर सकते, वो हम दिखा नहीं सकते, तो अदिति जी हमारे साथ ऑडियो से जुड़ेंगी।
Thank you so much sir मुझे यहाँ इनवाइट करने के लिए एंड सबसे बड़ा थैंक्स आपके लिए कि आपने मुझे अपना वक्त दिया। वैसे आपसे इजीली अपॉइंटमेंट नहीं मिल पा रहा था बट फिर भी आप बहुत बहुत शुक्रिया कि मुझे आपसे बात करने का और वन टू वन कॉन्वर्जेशन करने का मौका मिला। सो, मैं बेसिकली बैंगलोर से हूँ एंड मेरा और मेरे हस्बैंड का एक बिज़नेस है एंड कुछ टाइम से वो ठीक नहीं चल रहा था, तो मैं यूट्यूब पे स्क्रॉल कर रही थी, आपकी वीडियो देखी मैंने अलेक्जेंड्राइट वाली एंड मैं उससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुई। पहले तो वो मार्केट में मुझे मिला नहीं ईजीली, बट मेरे हस्बैंड ने जैसे तैसे मुझे मेरे लिए वो अरेंज कर दिया था। तो मैंने उस जेम स्टोन को वेयर किया और मुझे कुछ उसमें ख़ास रिज़ल्ट नहीं दिखा। ख़ास बोले तो ना के बराबर था। इवन मैंने ऑब्स्टिकल्स उसमें फ़ेस किए और मेरा जो काम चल भी रहा था तो वो भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया एंड मेरा रिलेशन मेरे हस्बैंड से और ज़्यादा ख़राब हो गया एंड फैमिली के साथ भी थोड़ा जो है डिस्टर्बेंस आ गई उन सब चक्कर में। और सर अ, मुझे अ, लग रहा था कि जो मेरे पास जेमस्टोन है वो काइंड ऑफ फेक है और मुझे अ, पता नहीं कि, कि इसको मैं कैसे देखूं, कैसे पहचानूं और अ, मैं आपसे कैसे बताऊं कि मेरे को लगा है वो बिल्कुल फेक था। जब मुझे कोई रिज़ल्ट नहीं मिला तो मैं अगेन आपके वीडियो पे गई एंड मैंने आपसे कांटेक्ट किया आपने मुझे वही प्रीशियस जेमस्टोन प्रोवाइड कराया एंड I can't believe कि मेरी चीज़ें छः महीने के अंदर बहुत जल्दी चेंज हो गई और मेरे जो डेट थे वो सारे ख़त्म हो गए। इवन मेरे रिलेशनशिप जो मेरे हस्बैंड के साथ बिगड़ गए थे वो भी ठीक हो गया। इवन फैमिली में अब माहौल काफ़ी खुशहाल है। तो सर अ, मैं इस चीज़ के लिए धन्यवाद करना चाहती हूँ और जानना चाहती हूँ कि ऐसा क्या था जो मुझे पहले रिज़ल्ट नहीं मिला और अब रिज़ल्ट मिला है।
देखिए अदिति जी, जिस चीज़ का शिकार आप हुई थी उसे इस लैंग्वेज में बोला जाता है कि आप फेक का शिकार हो गई थी। एक्चुअली अलेक्जेंड्राइट एक बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव और बहुत ही ज़्यादा प्रीशियस जेमस्टोन है। ये जल्दी अवेलेबल होता नहीं है तो ही इसकी ज़्यादातर डुप्लीकेसी भी मार्केट में आती है। तो जो आपके साथ हुआ था, आपने वीडियो देखा, कंटेंट देखा है कि हाँ सर ने हमें बताया, आपकी रिक्वायरमेंट में वो फुलफिल हुआ, आपको आपकी डेस्टिनी ने चाहा कि आप उसे वेयर करो, लेकिन आपके साथ ये इशू आया कि आप फेक का शिकार हो गए और अधिकांश लोग आज की डेट में फेक का इस चीज़ में शिकार हो जाते हैं क्योंकि उनके पास पर्याप्त आइडिया नहीं था। तो आपने उस टाइम पे उसे वेयर किया, आपको रिजल्ट नहीं आया। उन्होंने जब हमसे कांटेक्ट किया उस समय उन्होंने हमें ये जेमस्टोन मैंने इनसे मांगा कि मैम आप अपना जेमस्टोन दिखाइए, लाइए मैं देखूं। तो जब मैंने उस जेमस्टोन को दिया देखा, मैंने पकड़ा, तो इवन मुझे उसमें कोई एनर्जी नहीं फील हुई। हालांकि आमतौर पे मैं एक ऐसा जेमस्टोन एक्सपर्ट हूँ, मैं ऐसा एस्ट्रोलॉजर हूँ जो आज से नहीं कई सालों से मोर देन ट्वेल्व ईयर में जब से जेमस्टोन से खेल रहा हूँ और मैं जेमस्टोन से पकड़ के उसकी एनर्जीज बता सकता हूँ। मैंने जब उस जेमस्टोन को पकड़ा उसमें किसी तरह की कोई एनर्जी नहीं थी, वो ठंडा था। तब लेटर ऑन मैंने उसको टेस्ट किया, मैंने कहा कि इसकी क्लैरिटी देखी, क्वालिटी देखी, तो हूबहू वो एकदम अलेक्जेंड्राइट के जैसा, तो हूबहू वो एकदम अलेक्जेंड्राइट जेमस्टोन जैसा। तो उसको मैंने सर्टिफिकेशन के लिए भेजा, तो वहाँ पे पता चला कि उसका जो मिनरल था, केमिकल था, वो सारा जो था वो फेक था, तो यानी कि उसका सर्टिफिकेशन में खराब आया। तो मैं सारे लोगों से बताना चाहूँगा कि आप कभी भी कोई जेमस्टोन खरीदते हो, चाहे वो महंगा हो सस्ता हो, लैब सर्टिफिकेशन कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उसमें पहचान हो जाती है आपको कि वो नेचुरल है या फिर लैब ग्रोन है या फिर वो लोकल है, यानी कि मैन्युफैक्चर किया हुआ है या ट्रीटेड है या फिर हीटेड है, ट्रीटमेंट किया हुआ है, उसको छेड़छाड़ करी गई है। देखो, अगर आ, किसी भी जेमस्टोन में अगर छेड़छाड़ भी की गई तो भी वो जेमस्टोन की नेचुरल क्वालिटी खराब हो गई है, फिर वो महज एक कांच का टुकड़ा है, महज एक वो नॉर्मल सा पत्थर हुआ, उसमें वो प्रॉपर्टी ख़त्म हो जाती है। तो लोग क्या करते हैं कि सुंदर बनाने के चक्कर में और ज़्यादा उसको खूबसूरत बनाने के चक्कर में, क्लियर बनाने के लिए चीज़ों के अंदर, जेमस्टोन के अंदर ग्लास फिलिंग करते हैं और किसी तरह की चीज़ों को साफ करने के लिए उसे केमिकल प्रोसेस से गुजारते हैं, तो ट्रीटमेंट और हीट ट्रीटमेंट उसे कहते हैं। तो इस तरह की चीज़ों से असल जेमस्टोन की क्वालिटी खराब हो जाती है। फेक का शिकार हुए थे, आपको फेक जेमस्टोन दिया गया था, नकली दिया गया था।
Thank you so much sir, काफ़ी क्लैरिटी मिल गई है आपसे बात करने का। बट मेरा क्वेश्चन ये था कि सर आपने एक टेक्निक की थी, वो टेक्निक ये थी आप हर जेमस्टोन को हाथ में ले रहे थे और कुछ-कुछ आप उसको पिक कर रहे थे, कुछ-कुछ नहीं कर रहे थे। वो ऐसे कौन से जेमस्टोन थे जिनको आपने पिक नहीं किया और जो आपने हमें दिया वो कौन से थे? मतलब मेरा कहने का ये है कि वो टेक्निक क्या थी, आप हाथ से पकड़ के क्या बता रहे थे कि हाँ ये अच्छा है, ये नहीं है? मुझे इस चीज़ के बारे में जानना है। और अगर ये एक टेक्निक है जेमस्टोन को सेलेक्ट करने की, तो ये टेक्निक क्या हर कोई जेमस्टोन प्रोवाइडर करता है या ये आपकी कोई स्पेशल टेक्निक है? प्लीज़ बताइए।
<laughs> एक्चुअली अदिति जी, ये बहुत ही सीक्रेट है, लेकिन मैं बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ से जैसे हम किसी को जेमस्टोन सजेस्ट करते हैं तो उसमें आ, मैं पर्सनली उस जेमस्टोन को ज़रूर फील करके, क्योंकि आ, हमें रिजल्ट से मतलब होता है। आप हमें गूगल पे जाके सर्च करो, आप जहाँ भी जाओगे, जहाँ भी हमारी प्रेजेंस है, आप इस चीज़ को ज़रूर पाओगे। हमारे क्लाइंट ने उस चीज़ को मेंशन किया है, हर जगह आप पढ़ोगे जिन्होंने रिव्यू दिया है या जैसे भी लिखा हुआ है, चीज़ें ज़रूर मेंशन किया है कि सर अपनी पर्सनल टच ज़रूर देते हैं। ये इसका रीज़न है, ये एक सीक्रेट भी है और कहीं ना कहीं मैं बताऊंगा आप सभी को कि जेमस्टोन जब हम पकड़ते हैं ना, तो अगर कोई पीस में एनर्जी नहीं तो उसे वेयर करने का कोई मतलब नहीं होगा। ये इस तरह से मैं समझाऊंगा, एक बल्ब है, अगर वो बल्ब आप मार्केट से खरीद के लाते हो और वो फ्यूज़ होगा तो वो आपके घर को रोशन नहीं करेगा। सेम इसी तरह के अगर आप जो है जेमस्टोन खरीदते हो और उसमें एनर्जी ही नहीं है तो वो आपकी लाइफ को भी रोशन नहीं करेगा, वो आपकी लाइफ को रोश-, आगे नहीं बढ़ा पाएगा, चीज़ें नहीं, वो जस्ट आज ज्वेलरी है। आप सोचते हो मार्केट से कोई स्टोन लिया और उसे ऐसे वेयर कर लिया तो वो ज्वेलरी है। हर तरीके से जेमस्टोन को कराया जाता है। जैसे हमारे यहाँ पे पूजा, प्राण प्रतिष्ठा और जागृत करा करके एक जेमस्टोन को दिया जाता है। उससे भी पहले एक स्टेप होता है जिसमें हम खुद चूज करते हैं, पिक करते हैं उस व्यक्ति के नाम से। जब हम देवी माँ भगवती का नाम लेकर के किसी जेमस्टोन को पूरे लॉट में से चूज करते हैं तो उस व्यक्ति के लिए सबसे बेस्ट से बेस्ट जेमस्टोन आना चाहिए और उस एनर्जी को फील करके उस पे प्राण पूजा प्रतिष्ठा करा करके, जागृत करा के, अभिमंत्रित करवा करके अपने क्लाइंट्स को देते हैं। तो डेफिनेटली जब आप उन शक्तियों से जुड़ के उस व्यक्ति के क्लाइंट के लिए कुछ दे रहे हो तो उसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा आता है। अल्टीमेटली हमारा एक ही एम होता है कि आपको रिजल्ट मिले। तो ये यही तरीका है कि मैं किसी भी जेमस्टोन को हाथ में पकड़ करके बता सकता हूँ ये पावरफुल है, ये नहीं पावरफुल है। इवन आप मेरे सामने आंख बंद करके भी कोई स्टोन दे दोगे, मैं यूं बता सकता हूँ ये कौन सा स्टोन है, क्या है क्या नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये तरीका होता है। आपके नियर बाय भी ऐसे एस्ट्रोलॉजर्स हो सकते हैं या फिर जो इस तरह से काम कर रहे हैं, पावर ऑफ प्रॉफिट पे ना जा करके आपको रिजल्ट दे रहे हैं। रिजल्ट मिलना मेन होता है। और अगर आप कहीं दिल्ली साइड रह रहे हो, अगर आप नियर बाय दिल्ली, नोएडा, गुड़गांव हो, तो आप हमें गूगल पे सर्च करके या हमारे दिए गए नंबर पे संपर्क करके आप अपने लिए भी जेमस्टोन ले सकते हो। किसी भी हालात में आपकी स्थितियां सही नहीं है, हेल्थ इश्यूज है, फाइनेंस से रिलेटेड इश्यूज है या रिलेशन से रिलेटेड इश्यूज है, कोई भी इश्यूज हो, कैसा भी इश्यूज हो, आपने चार्ट का विश्लेषण करा के अपनी, अब अपने बारे में जानिए और अपने जेमस्टोन के बारे में जानिए और आप भी अपने प्रॉब्लम से बाहर निकलिए, जैसे कि हमारे सारे क्लाइंट्स बाहर निकल जाते हैं प्रॉब्लम से।
Thank you so much sir for your valuable time. And मैं तो यही कहना चाहूँगी कि मुझे आचार्य जी के साथ बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मैंने यहाँ पे लिया है और डेफिनेटली मैं सभी दर्शकों से ये रेकमेंड भी करूँगी कि आप ज़रूर सर से कांटेक्ट कीजिए अगर कैसी भी तरीके की आप ऑब्स्टिकल अपने लाइफ में फेस कर रहे हैं। मैं इतना जानती हूँ कि मेरे करियर में, मेरे होल लाइफ में मैंने इनसे अच्छा एस्ट्रोलॉजर कोई नहीं देखा। In my way Acharya Rohan Chandra ji is the only gemstone expert in India and मैं हाईली रिकमेंड करूँगी। और मैं इतना कहना चाहूँगी कि मेरी लाइफ चेंज हो गई और मैं यही कहूँगी कि आपकी भी लाइफ चेंज हो जाएगी। And I am really very sorry, I am the public figure and I can't reveal myself in the screen. I wish मैं बता पाती कि मेरे एक्सप्रेशन चेहरे के अभी स्क्रीन पे क्या है, बट मैं अपना जो भी एक्सपीरियंस है मैंने शेयर किया आपके साथ और सर ने टाइम दिया, इस चीज़ के लिए मैं तहे दिल से सर का धन्यवाद करती हूँ और सर की सक्सेस के लिए मैं कामना करती हूँ। माँ भगवती का आशीर्वाद सर पर सदा रहे। एंड मैंने भी काफ़ी ब्लेसिंग्स ली हैं सर से, तो thank you so much.
Thank you so much Aditi ji, आपने इतनी सारी बातें लोगों को बताई।
आपकी इतनी सारी बेस्ट विशेष के लिए और इतनी सारा एक्सपीरियंस जो आपने लोगों के साथ शेयर किया, ये जान सके कि अलेक्जेंड्राइट कैसा काम कर रहा है, क्या काम कर रहा है और रियल और फेक का जो है डिफरेंस इन्हें पता चल सका। मैं यही कहना चाहूँगा कि ऐसी चीज़ें अक्सर हो रही हैं और होती हैं, तो जब भी जेमस्टोन लें तो सर्टिफिकेशन ज़रूर कराएं और अगर आप हमारे माध्यम से लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे संपर्क करें। आई होप आपको दी हुई इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिला होगा। फिर आप सभी से मुलाकात करते हैं अगली वीडियो में नई एक्सपीरियंसेस के साथ और नए नॉलेज के साथ। फिर मिलेंगे आप सभी से, तब तक के लिए नमस्कार।